ने साल 2019 के सुबह आपके दर्वाजी पर दस्तक दे चुकी है बिते साल में बहुत कुछ ऐसा है जो हमारी मर्जी के हिसाब से नहीं हूँ और बहुत कुछ ऐसा भी रहा जिसकी हमने इच्छा ही नहीं की थी इसके बावजूद भी समय का भी एक सान नहीं रहता आईए आपको बताते हैं कुछ सक्सिस मंत्र जो आपके लाइफ को बदल कर रख देंगे सबसे बड़ी बात बीती बातों को भुला दे हर एक के जिन्दगी में सब कुछ एक सान नहीं रहता कुछ चीजे अच्छी होती हैं तो कुछ खराब लेकिन ध्यान रखे आगे बढ़ना है तो पहला सक्सिस मंत्र है अच्छे को याद करो और उसमें आत्म बिस्वास का बुस्ट अप लेते रहो जितना खराब हुआ उसे मत याद करो याद करना भी है तो उतना ही जितने काम का हो गलतियां हुई है तो उनसे सीखो और आगे बढ़ शाओ मेहनत करते रहो उसका कोई विकल्प नहीं हर वेक्ति के जीवन के कुछ इच्छाय होती है ये इच्छाय करियर प्रोफेशन सर जुड़ी होती है हम बड़े सपने देखते हैं और उन्हें पूरा करने के लिए प्लानिंग भी करते हैं लेकिन उन्हें पूरा करना आसान नहीं होता कई बार प्लानिंग से भी बढ़कर होती है मेहनत ध्यान रखे मेहनत हर चीज का विकल्प हो सकती है कई बार कड़ी मेहनत और इमांदारी के बूते प्रदिभाय हार जाती है बस ध्यान इस बात कर रखे कि ये मेहनत planning smartness और सही देशा में हो हम कितने आगे बढ़े हो, कहां पहुचे, पुराने गल्तियों को दोहरा तो नहीं रहे ये सारी बातों का आकलन ही हमे आगे बढ़ाता है आथमे विश्वास बनाइ रखें, दीन हीन ना बने हमेशہ हर परिस्थिती में आथमे विश्वास बनाइ रखें, خुद को कमजूर ना माने इस बात पर विचार करें कि एक व्यक्ति एक काम कर सकता है तो दूसरा क्यों नहीं कर सकता प्लानिंग करें और अपने आदर्श बनाएं विश्वास बनाए रखें आत्म विश्वास सफलता कि सबसे बड़ी कुंजी है देश काल परिस्थिती के अनुसार कारे करें इस बात का विश्वास ध्यान रखें कि आपका हर काम मैंनत और प्लानी देश काल और परिस्थिती के अनुसार होने चाहिए स्मार्ट बने क्योंकि यह जमाना बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है जहां आप साइकल से पोढ़ सकते हैं वहापैदर जाना मुर्खता है कई बार इमानदार के चकर में लोग मुर्ख भी बनते हैं कई बार लक्ष बहुत कठिन होता है और हमारी योगताईं चोटी हो जाती है ऐसे में ऐगी लक्ष पर लकीर के फकेर ना बने रहे अपनी योग्यताओं और शम्ताओं को समझे और उसके हिसाब से लग से तै करें